Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज की इस वीडियो में ignou के जो स्टूडेंट्स जुलाई 2022 एडमिशन सेशन में किसी भी मोड में एडमिशन ले चुके हैं, उनको enrollment number से लॉगिन करने में, इस पोर्टल पर जब वो लॉगिन कर रहे हैं तो बहुत से स्टूडेंट्स एरर फेस कर रहे हैं और मेंशन होके आ रहा है enrolment number not found, kindly contact the concern regional centre student registration division if registered. ऐसा अगर आता है, आपका एडमिशन कंफर्म है और ये मैसेज अगर आ रहा है तो आपको क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं, कैसे आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा, एग्जैक्टली इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो में आप हमारे साथ बने रहें। तो सबसे पहले आप अपने enrollment number जो एडमिशन पोर्टल है वहाँ से लॉगिन करके अपना enrollment number लें। enrollment number और प्रोग्राम कोड एंटर करके कैप्चा को एंटर करके सबमिट करें। सबमिट करने पे अगर ये मैसेज डिस्प्ले होता है कि काइंड not found करके आता है, आपकी program detail not found, course detail not found या कुछ भी आता है ऐसा, तो आपको क्या करना है कि अपने regional center को ईमेल लिखना है कि request for updation of data on student management portal. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपका अपडेट है तो इस तरह आपके सब्जेक्ट वगैरह, आपका नाम वगैरह सब कुछ शो कर देगा। इस तरह का पेज ओपन होगा स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल पे। अगर अपडेट नहीं है तो ये होगा। अगर ऐसा आता है तो ईमेल लिखना है regional center को और registrar S R D at the rate ignou dot A C dot in. फिर से नोट कर लें, registrar S R D at the rate ignou dot A C dot in. ये ईमेल वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। इस ईमेल पर request for updation of data on student management portal of enrolment number और प्रोग्राम कोड ये मेंशन कर दें और इन दोनों regional center और स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन डिवीजन SRD दोनों को मेल लिखें। 10 दिन के अंदर आपका डाटा अपडेट हो जाएगा। और अगर ऐसा जनरली ऑटोमेटिकली भी अपडेट हो जाता है, आपको मेल करने की ज़रूरत नहीं है। आपका एडमिशन कंफर्मेशन डेट के आप एटलीस्ट 20 डेज वेट कर लीजिए। 20 डेज के अंदर हर हाल में आपका डाटा ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है और इस तरह का आपका पेज ओपन हो जाएगा। तो इंपॉर्टेंट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। जो भी स्टूडेंट्स हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं, AIS EDUCATIONS YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि सभी अपडेट्स आपको टाइमली मिलते रहें।